पूलिस महिकमे में तबादले की प्रक्रिया कोई नई बात नहीं है अपेक्षित स्थान पर तबादला हो तो अधिकारी का खुशी का ठिकाना नहीं रहता मन माफिक स्थान पर तबादला नहीं होने पर अधिकारी अपने नाराज की भी जटाते हैं लेकिन अधिकांश मामलों में अधिकारी अपने स्थान अंतरन को सिखाते हुए अपना पत्भार संभाल लेते हैं यहाँ चन्रपूर में एक पुलिस निरिक्षक ने तो तबादले को अनुठा अंदाज प्रदान कर सभी को हैरत में डाल दिया पी आई का तबादला क्या हुआ उन्होंने अपने नी वर्तमान कारेले के टॉयलेट का दर्वाजा, कुलसी, टेबल, एसी, परदे और एलेडी लाइट आदिसा भी साथ ले लिया चन्रपूर के LCB में पुलिस नीरिक्षक पत पर कारेरत बाला साहिब खाडे का स्थानन तरण प्रक्रिया के तहर पुलिस अधिक्षक कारेले के ही मानो संसादन विभाग में हुआ इस तबादले के बाद दुसरे दिन ही उन्होंने LCB कारेले में अपने कारेकाल के समय जो परिवतन किया था वे सभी सामगरी, टॉयलेट का दरवाजा, कुलसी, टेबल, एसी पर दे और एलेडी बल्ब, आदि सामगरी निकाली और साथ ले गए खाडे को LCB के पुलिस निरिक्षक की जिम्मेदारी निभाते हुए दो वर्षत तीन महा का कारेकाल हुआ था, हाल ही में जिले के जिन 34 पुलिस अधिकारियों के तबादले हुए है, उनमें खाडे का भी मानो संसादन विभाग में तबादला किया गया है तबादले के बाद 33 अधिकारियों ने अपना पदभा संभाला, परन्तु पुराने पद की कोई सामगरी को हाथ नहीं लगाया, खाडे की सरकत ने पुलिस विभाग को चल्चा मिला दिया, हैरत की बाद तो ये है कि अब तक जिला पुलिस अधिक्षक ने इस संदर्भ में किसी भी तरह का कोई एक्शन नहीं लिया है